Hey everyone, स्वागत है आपका Grow with Skills में आज हम text function में कुछ और functions को explore करने वाले हैं सबसे पहले हमारा जो function है वो है exact function तो exact के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ exact function क्या करता है? हमारे पास दो text होते हैं ठीक है? दो string होती है उन दोनों के बीच में exact match है या नहीं है ये हमें exact function find out करके देता है तो चलिए कुछ examples के through इसको हम समझते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर कुछ example दिया first example में मैंने क्या किया है? कुछ text यहाँ पर दिया है कुछ text यहाँ पर दिया है आपको differentiate already हो रहा होगा कि दोनों में difference है ठीक है? अगर data थोड़ा सा होता है तो आप तो वैसे ही analyze कर लेंगे कि इन में difference है बट अगर data बड़ा है तो analyze करना मुश्किल होगा देख देखके एक एक को कि वो exact match है या नहीं है तो वहाँ पर हम exact function का use करेंगे अब आप कहेंगे कि ये तो हम equal to के through भी check कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर मैं एक output लेती हूँ with equal operator that means equal to का sign और एक मैं output लेती हूँ with exact function तो आपको दोनों में differentiate पता चलेगा कि equal operator के साथ और exact function के साथ क्या differentiate है तो सबसे पहले हम equal के साथ करते हैं equal में आपको कुछ नहीं करना एक text को select करना है बीच में equal to का sign देना है और दूसरे text को select कर देना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे direct ही cell select करेंगे equal to this equal to this और enter प्रेस कर देंगे तो ये value हमें true और false में provide करेगा कि value true है या false है ठीक है अब इस case में आपके पास data display हो रहा है दो value इसने true पास की है और दो value false पास की है grow और glow ये दोनों ही grow थे ये भी दोनों grow थे दोनों को इसने true दिया यहाँ पर g के बाद space है और यहाँ पर g के बाद कोई space नहीं है इसलिए ये false दे दिया इन्होंने और यहाँ पर g के बाद dash है और यहाँ पर d, r, o, w, sub के बाद hyphen का sign है तो इसलिए इसने इन दोनों को false दे दिया क्योंकि ये match नहीं हो रहे हैं अब हम दोनों same जो हमने output निकाला है इसको हम exact के थ्रू निकाल के देखते हैं exact के लिए आपको exact formula put करना पड़ेगा bracket open करेंगे same way text1, text2 bracket close enter ठीके इसको भी हम formula नीचे तक copy कर लेते हैं अब यहाँ पर क्या हुआ है इसने सब first को prove बताया है बाकि सब को false बताया है दोनों में differentiate किया है वो मैं आपको बताती हूँ जो exact function होता है यह सबसे पहला तो case sensitive होता है right case sensitive का मतलब यह है कि capital और small दोनों letter को भी यह check करता है अगर एक string हमारी capital letter में है दूसरी हमारी small letter में है तो मतलब वो exact match नहीं हो रहा है right तो case sensitive का मतलब यह है कि capital small को भी check करेगा तो first वाले case में क्या था हमारे दोनों ही जो string थी उन में capital letter used था इसलिए इसने true pass किया लेकिन second वाले में हमारा इसमें जो है जी जो है वो capital है लेकिन इसमें g small है इसलिए यह false pass किया लेकिन equal to के case में क्या हो रहा था जब इसको एक जैसा content मिल रहा था चाहे वो capital हो चाहे वो small हो यह आपको true answer दे रहा था तो दोनों के बीच में differentiate सिर्फ इतना ही है कि equal to operator जो है वो case sensitive नहीं है मतलब वो case wise check नहीं करता है और जो exact function है वो case sensitive है वो आपको बिल्कुल exact match देगा अगर आप चाहते हैं ठीक है मैं सिर्फ function का use आपको बता सकती हूँ बाकी उसको कैसे apply करना है यह आप खुद से देखेंगे next example मैं एक और लेती हूँ आपके लिए इसको भी हम दोनों के थ्रू करके देखेंगे equal to के थ्रू भी और exact के थ्रू भी ओके तो चलिए सबसे पहले equal to के थ्रू करते हैं this equal to this true output दिया copy कर लेते हैं नीचे तक उसके बाद यहाँ पर आते हैं exact text1 comma text2 तो इस case में क्या हुआ दोनों ही मेरे को output same मिले है अब यह ऐसा क्यों हुआ है क्यों की आप देखिए true जो equal to operator था उसने अपना काम बिल्कुल same किया ठीक है equal to operator क्या करता है सिर्फ वो match चेक करता है यहाँ पर मैंने क्या किया यह आपको different दिख रहा होगा यहाँ पर मैंने कुछ नहीं किया है मैं अगर इसका format clear कर देती हूँ ठीक है यहाँ से date copy करके मैंने just यहाँ पर put down की और इसको मैंने convert कर दिया number में date की जगह है मैंने इसको ले लिया number में सिर्फ इसका format change हुए है date change नहीं हुए है इसलिए output true आया है जो equal to operator ने बिल्कुल ठीक किया है ठीक है अब यहाँ पर आते है exact वाले में हमारा motive यह था कि वो हमें exact चेक करके देगा तो वो काम इसने भी किया है 56 dollar हो या 56 हो ठीक है अगर हम 56 dollar को dollar का sign क्या है वो just take format है हमारा amount लिखने का just take format है हम dollar, rupees कुछ भी लिख सकते है वो एक format होता है वो कोई extra word नहीं होता अगर आप formula बार में देखेंगे यहाँ पर तो आपको display हो रहा है हम पर only 56 ही है क्योंकि जो dollar का sign है वो just take format है हमारे text को और भी identify करने के लिए कि वो क्या है तो ऐसे ही अगर हम इसको देखते है 56 तो यह भी हमें 56 से display हो रहा है इसलिए इसने true pass किया क्योंकि यह दोनों बिल्कुल same है अब इस पर आते हैं इस पर अगर हम देखते हैं तो 50 percentage और 50 इन दोनों में difference है 50% का मतलब क्या है कि वो percentage है वो कोई additional format नहीं है वो एक percentage है वो अलग value है लेकिन 50 एक amount है यह दोनों differentiate हो रहे हैं इसलिए इसने इसको false देदिया तीसरे पर आते हैं तो यह भी date है यह भी date है दोनों में difference क्या है सिर्फ format का यह है date format में और यह है number format में इसलिए उसने true pass किया तो मतलब exact का एक और point यह भी है कि वो format को ignore करता है ठीक है data exact match करके हमें देता है case sensitive होता है और format को ignore करता है same format वालों को same data को वो true ही आपको represent करके देगा ओके तो यहां हमारा exact example finish होता है अब एक और function में आपको बताने वाली हूँ जिसका नाम है care care function मतलब किसी भी number को जब हमें character wise display करना हो या symbol wise display करना हो तो हम character function का use करते हैं basically जो character function का काम है वो हमें sky value बताता है कोई भी एक number की sky code क्या है वो हमें represent करके देता है character function तो यहां पर मैंने कुछ data लिया है आपके सामने दिख रहा है कि कुछ numbers मैंने ले रखे हैं इनका output हम देखना चाहते हैं हम यह देखना चाहते हैं कि sky value क्या है sky code क्या है या इनकी जगह पे कौन सा symbol या कौन सा character use होता है in terms of computer तो हम इसको use करेंगे simple है इसके लिए care use करेंगे आप bracket open करेंगे और data को ले लेंगे bracket close कर देंगे तो यह देखिए 33 की sky value है exclometry sign मतलब अगर हमें कहीं पर exclometry sign put करना है तो अगर हम care 30 दे देंगे तो वो automatic sign को put कर लेगा ओके इसको drag करते हैं नीचे तक तो यह देखिए हर number की आपको sky value display हो रही है और जो यह sky value होती है यह 1 से लेके 255 तक होती है आप complete निकाल सकते हैं कि किस number के लिए कौन सा code या कौन सा symbol use किया जाता है represent करने में अब example 2 में हम आते हैं हमें suppose इन दोनों के बीच में दोनों को merge करना है लेकिन merge करना है with line break हम चाहते हैं कि दोनों के बीच में एक line आ जाए ठीक है तो वो काम हम character function के थूँ कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं सबसे पहले तो हम merging का काम करेंगे जो हम करते हैं normal and function या फिर concatenate के साथ ठीक है जो भी आपको समझमा आता है आप उसके through कर सकते हैं मैं एक को दोनों के साथ आपको बता देती हूं and function में simple हमें एक text लेना होता है उसके बाद and का sign देना होता है उसके बाद हमें दूसरा text देना होता है और enter कर देना होता है ठीक है तो यह दोनों साथ में concatenate हो जाते हैं सेम ऐसे ही हम concatenate के साथ भी करते हैं concatenate में हमें formula लिखना होता है text1 select करना होता है comma text2 select करना होता है bracket close कर देना होता है यह मैं पहले वाली videos में भी बता चुकी हूँ इसलिए मैं इतना detail में नहीं जा रही हूँ ओके तो यह मेरा है end के साथ यह है मेरा concatenate function के साथ अब दोनों में मुझे काम क्या करना है मुझे करना है कि मुझे character line break का use करना है कि line break का character क्या होता है मतलब character function के साथ हम line break देने वाले हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे पहले end वाले function में जाएंगे f2 press करेंगे अब हमें line break चाहिए कहाँ पर hello के बाद चाहिए मतलब first वाले text के बाद इस end के बाद चाहिए तो हम यहाँ पर दे देंगे care और bracket में देंगे 10 character 10 जो use होता है मतलब number 10 जो use होता है वो line break के लिए use होता है अब एक और end देंगे क्योंकि merge भी तो करना है देखिए अभी आपको कुछ नहीं display हुआ है यहाँ पर right अब इसमें जाते हैं इसमें भी पहले same काम कर लेते हैं character 10 को दे देते हैं अब यहाँ पर हम इस वाले के बाद देना है न हमें तो यहाँ हम देंगे care 10 और एक और कॉमा देंगे और enter कर देंगे अब दोनों में आपको difference अभी visible नहीं हो रहा है इस difference को visible करने के लिए हमें use करना पड़ता है wrap text का option ठीक है home वाले option में मैंने आपको बताया था wrap text क्या काम करता है तो wrap text का जब हम use करेंगे तो हमें यह जो difference हमने किया है मतलब जो line break हमने put किया है वो visible होगी तो मैं इन दोनों के साथ सबसे पहले आपको बताती हूँ wrap text किया तो यह देखिए यह एक line break add हो चुकिया जो हमने characters 10 के साथ की थी बट इसमें वो चीज add नहीं हुई same हम इसके साथ भी करते है wrap text करते हैं तो यह देखिए इसमें भी add हुई है बट इसमें add नहीं हुई है तो character functions के साथ हम यह line break भी add कर सकते हैं अब अगर आप देखना चाहते हैं कि multiple characters कैसे क्या मतलब sorry किस number का क्या character है क्या sky code है तो वो आप easily देख सकते हैं आप one से लेकर number count कर लीजे जहां तक भी आपको चाहिए ठीके मैं आपको कुछ number से यहां पे लेके दिखा देती हूँ मैंने यहां पे 175 तक ले लिए वैसे यह one से लेके 255 तक होते हैं ठीके तो मैंने 175 तक ले लिया है और मैं देखना चाहती हूँ कि सबकी value क्या क्या होती है तो care और one को select कर लूँगी enter कर लूँगी तो यह देखिए आपको सबकी value display हो रही है यहां पे 1, 2, 3, 4, 5, 6 ठीक है 10 की जगे पे आप देखिए हैं यहां पे blank आ रहा है तो कुछ ऐसे cells होते हैं जो space को लेता है या line break को लेता है तो उनकी जगे पे हमें space display होगा मतलब blank display होगा यह कोई value नहीं print करके देंगे आपको लेकिन action perform करेंगे इसलिए इनके सामने blank है ठीक है तो यह देखिए आपको देखिए रहा होगा हर कोई अलग-अलग अपनी value hold करके बैठा हुआ है हर कोई number तो आप ऐसे करके अपने सारे ही जो 1 से लेके 255 तक होते हैं उनके sky codes निकाल सकते हैं और उनका use कर सकते हैं अपने text के साथ अपने numbers के साथ अपने किसी भी data के साथ ओके तो यहां finish होते हैं हमारे care और exact functions I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और दोनों formula समझ में आए होगे अगर वीडियो पसंद आई है तो like कीजिए share कीजिए and subscribe कीजिए and I will see you on my next one thank you so much, bye bye